सो हेलो एवरीवन, आज हम लेने वाले हैं FYBCOM का जो हमारा बेसिक टूल्स ऑफ इकोनॉमिक्स जो है मॉड्यूल वन का, उसका चैप्टर नंबर थ्री का लेक्चर नंबर थ्री लेने वाले हैं, जिसके अंदर आज हम लोग देखेंगे Importance of Functions. ठीक है, ये क्या क्या इंपॉर्टेंस होते हैं फंक्शंस के इकोनॉमिक्स के अंदर। तो देखो यहाँ पर बताया गया है, सबसे पहले बोला गया कि देखो फंक्शंस जो रहते हैं वो काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले करते हैं, इंपॉर्टेंट रोल रहता है इकोनॉमिक्स के अंदर, क्योंकि वो जो रहता है हमको बताते हैं कि जो अलग अलग जो वेरिएबल्स हैं उनके बीच में रिलेशनशिप क्या है। ठीक है, तो उनकी जो इकोनॉमिक रिलेशनशिप होती है उनको समझाने में जो है ये हमारे जो फंक्शंस होते हैं वो मदद करते हैं। इन्हीं फंक्शंस की मदद से हम प्रिडिक्शन भी कर पाते हैं कि आगे अगर इसके अंदर हम ये चेंजेस लाते हैं एक वेरिएबल के अंदर तो दूसरे वेरिएबल में क्या क्या चेंजेस आ सकते हैं। ठीक है, तो प्रिडिक्शन करने में ये मदद करते हैं, जिसकी वजह से हम मॉडल्स अपने जो मॉडल्स होते हैं इकोनॉमिक्स के वो भी बना पाते हैं एंड इकोनॉमिक फिनोमिनास को जो है वो प्रैक्टिस कर पाते हैं। ठीक है, समझ पाते हैं कि कैसे क्या क्या चीज़ें होगी, कि अगर मान लो इन्फ्लेशन आता है तो उसको किस तरह कौन से अगर हम वेरिएबल में चेंज लाएंगे तो इन्फ्लेशन को कम किया जा सकता है। ठीक है, तो ऐसे अलग अलग चीज़ों को जो है हम कंट्रोल कर पाते हैं इन फंक्शंस की मदद से। तो फंक्शन सिंप्लीफाई करता है कॉम्प्लेक्स इकोनॉमिक रिलेशनशिप को and are powerful tool for understanding, analysing and shaping economic outcome. ठीक है, तो इनकी मदद से हम आउटकम्स को भी शेप कर सकते हैं अपने एनालिसिस और उसकी समझ की मदद से। ठीक है, तो अब ये जो फंक्शन इनकी क्या इंपॉर्टेंस होती है तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, बट इसको समराइज़ किया गया है कुछ पाँच पॉइंट्स के अंदर कि इनकी क्या इंपॉर्टेंस है, और ये पेपर में आ सकता है Importance of Functions, तो इसको याद कर लेने के लिए आप इसका शॉर्टकट बना के याद भी कर सकते हो। ठीक है, जब इसका हम लोग अगर वन शॉट बनाएंगे तो वहाँ पर मैं आपको बता दूंगा इसके शॉर्ट कोट्स। ठीक है, तो अब देखते हैं, देख स्टार्ट करते हैं। तो देखो सबसे पहला जो यहाँ पर इंपॉर्टेंस है वो है डिस्क्राइबिंग इकोनॉमिक रिलेशनशिप। मतलब क्या, देखो सबसे पहला फंक्शन का मतलब ही होता है कि ये दिखाता है कि कैसे एक वेरिएबल के साथ अगर हम चेंजेस लाएंगे तो कैसे दूसरे वेरिएबल में उसका इम्पैक्ट पड़ता है, इफेक्ट आता है। ठीक है, तो यहाँ पर रिलेशनशिप दिखाता है कि function help economics express how variable interact, मतलब कैसे एक दूसरे से वो लोग इंटरेक्ट करते हैं। ठीक है, कि जैसे प्राइस जो रहता है वो डिमांड के साथ इंटरेक्ट करता है, सप्लाई के साथ इंटरेक्ट करता है, कि प्राइस के अंदर चेंजेस आते हैं तो डिमांड और सप्लाई के अंदर भी चेंजेस आ जाते हैं। ठीक है, अब दूसरा जो इसका इंपॉर्टेंस होता है वो ये रहता है कॉज एंड इफेक्ट। ठीक है, यानी क्या कि देखो फंक्शनल जो फंक्शंस होते हैं वो हमको ये बताते हैं कि कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप किस प्रकार का है दो वेरिएबल के बीच का। यानी क्या कि अगर मान लो एक वेरिएबल में हम एक चीज़ लाते हैं, चेंजेस लाते हैं, तो कैसे दूसरे वेरिएबल में चेंज आता है। जैसे हम अगर ये फॉर्मूला के हिसाब से देखें तो ये आपको आपको दिखेगा कि जो लेफ्ट हैंड साइड में आपका ये जो डिपेंडेंट वेरिएबल है इसको मतलब बेसिकली अगर ये जो रहेगा इसको हम इफेक्ट बोलते हैं, आपको पता होगा, मैंने बताया था स्टार्टिंग के लेक्चर में, नहीं देखा होगा तो आप लोग देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो ये जो वेरिएबल होता है, ये जो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है ये इफेक्ट होता है, और जो राइट साइड में जो वेरिएबल होता है एक्स होता है वो उसको हम कॉज बोलते हैं। यानी क्या कि अगर इसके अंदर हम इस रूल के मदद से यानी फंक्शन के वजह से चेंजेस लेके आते हैं यानी एक्स के अंदर जो भी चेंजेस आएंगे उस कॉज के वजह से इसके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो कॉज इफेक्ट जो है वो हमको पता चलता है फंक्शंस की मदद से। तो फॉर इंस्टेंस जैसे एग्जांपल दिया गया, ये demand function shows how quantity demanded changes with price, कि कैसे प्राइस की वजह से अपना जो डिमांड है वो चेंज होता है, ओके। उसके बाद देखो दूसरा बताया प्रिडिक्टिव पावर, यानी क्या कि अपना जो फंक्शंस होते हैं उनके अंदर प्रिडिक्टिव पावर होती है, वो मदद करते हैं हमको प्रिडिक्ट करने में, प्रिडिक्शन करने में कि आगे समय में डिमांड कितने होने वाली है, कि आज इतना प्राइस है तो इतनी डिमांड है, कल इतना प्राइस था तो इतनी डिमांड थी, आज अगर हम लोग परसों मतलब कल आने वाला जो कल है उसके अंदर अगर हम लोग अपनी प्राइस को इतना रखेंगे तो हमारी डिमांड कितनी होगी। तो वो प्रिडिक्शन करने में ये जो फंक्शन है वो मदद करते हैं, ठीक है। तो function help us make informed prediction by understanding how variable interact, we can anticipate outcomes. For जैसे एग्जांपल दिया गया है कि predicting our student course grade, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था स्टार्टिंग में कि जैसे कि मतलब स्टूडेंट्स के जो ग्रेड्स है वो डिपेंड करते हैं किसे जो अपना स्टडी टाइम जो है, स्टडी हावर्स जो है, अटेंडेंस है और प्रायर जी पी है। तो ये जो एग्जांपल है इसमें आपको ये समझ आएगा कि कैसे ये जो मतलब अगर आप इन वेरिएबल का स्टडी कर लोगे तो आपको ये आपके ग्रेड्स पता चल जाएंगे कि हाँ आपको कितने ग्रेड्स मिल सकते हैं, कि आप कितना घंटा पढ़ रहे हो, कितना अटेंडेंस ले रहे हो, आप पहले कितने मार्क्स आते थे। तो इस हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि हाँ मेरे इस बार जो है इतने मार्क्स आ सकते हैं, ठीक है। वैसे ही एक और एग्जांपल दिया है जैसे कंजप्शन फंक्शन का ही consumer spending based on income, कि जितनी आपकी इनकम रहेंगी उतनी ही ज़्यादा जो है आप खर्चा करोगे, और इंटरेस्ट रेट, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो इनकी मदद से आप जो है अपने प्रेडिक्ट कर सकते हो फ्यूचर की आने वाले समय में कोई भी एक पर्टिकुलर वेरिएबल का जो मतलब बेसिकली वैल्यू जो रहेगी वो कितनी रहेगी, ठीक है। फोर्थ इंपॉर्टेंस है इसका मॉडलिंग इकोनॉमिक फिनोमेना। अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि देखो फंक्शंस की मदद से हम अलग अलग मॉडल्स बना सकते हैं इकोनॉमिक्स के अंदर। मॉडल्स का मतलब होता है जैसे आप मतलब बेसिकली देखो मॉडल्स का मतलब होता है कि कोई भी इकोनॉमिक सिचुएशन है जिसको हम दिखा सके, जैसे डिमांड एंड सप्लाई है तो उसका हम लोग मतलब बेसिकली इक्वेशन बनाते हैं तो वो वो भी एक इकोनॉमिक मॉडल, उसका अगर ग्राफ बना दे तो वो भी एक इकोनॉमिक मॉडल है, ठीक है। तो इकोनॉमिक मॉडल्स जो होते हैं, जो इकोनॉमिक जो इवेंट्स होते हैं, इकोनॉमिक फिनोमेना है उसको दिखाते हैं, तो उन मॉडल्स को भी हम इन फंक्शंस की मदद से सिंप्लीफाई करके समझ सकते हैं, बना सकते हैं, ठीक है। मतलब बेसिकली ये देखो जैसे डिमांड एंड सप्लाई, तो अगर आपको डिमांड सप्लाई के अंदर ये जो फंक्शन है इसकी मदद से ही तो आप बता पा रहे हो कि हाँ अगर आपकी जो प्राइस है वो बढ़ाते ही हो, आप प्राइस के अंदर चेंजेस लाते हो, उसके अंदर ये जो कोई भी चेंजेस लेके आओगे तो आपकी डिमांड उस हिसाब से चेंज हो जाएगी। तो ये जो फंक्शन है इसी की मदद से आप ये मॉडल बना पा रहे हो। अगर फंक्शन ही नहीं रहता तो मॉडल कहाँ से बनाते हैं। तो वही है कि इकोनॉमिक मॉडल जो रहता है वो यूज़ करते हैं फंक्शंस को ताकि वो जो है वो कॉम्प्लेक्स इंट्रैक्शन को सिंप्लीफाई कर सके, ठीक है। ये function express relationship like production, utility, budget, constraint. For example यहाँ पर एक दिया गया है प्रोडक्शन प्रोडक्शन फंक्शन का कि कैसे, देखो प्रोडक्शन फंक्शन क्या होता है कि आपका जो आउटपुट होता है, मतलब कितना आउटपुट अगर आपका आएगा, मतलब बेसिकली कितना आपका प्रोडक्शन होगा, वो डिपेंड करता है किसके ऊपर कि आप कितना इनपुट डालोगे, ठीक है, कि कितना ज़्यादा लेबर है, कितना ज़्यादा उन लोग टाइम काम कर रहे हैं, कितना रॉ मटेरियल डाल रहे हो, तो वो सारी चीज़ें, कितना कैपिटल लगा रहे हो, तो उसके हिसाब से आपका जो है आउटपुट जो है वो डिसाइड होगा। तो ये जो प्रोडक्शन फंक्शन है इसके अंदर भी आपका फंक्शन होता है, तो उसकी मदद से ही आप ये प्रोडक्शन का जो फंक्शन मतलब जो मॉडल है वो बना पाते हो, ओके। और आप इकोनॉमिक के जो कॉम्प्लेक्स इंट्रैक्शन है उनको समझ पाते हो कि कैसे प्रोडक्शन जो है वो इनसे जुड़ा हुआ है, कि क्या क्या छोटे मोटे चेंज चेंजेस करने की वजह से भी अपना जो प्रोडक्शन है उसके अंदर बड़े बड़े चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। तो the aggregate demand and supply ये भी एक एग्जांपल है जो माइक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर होता है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेशनल इनकम, वो सारी चीज़ें अलग अलग चीज़ें बोली गई है, ठीक है, एग्जाम्पल दिए गए। उसके बाद लास्ट इसका एक इंपॉर्टेंस है वो है पॉलिसी फॉर्मुलेशन, ठीक है। अब पॉलिसी फॉर्मुलेशन और मॉडल्स में क्या फ़र्क होता है, देखो मॉडल्स होते हैं जो इकोनॉमिस्ट जो बनाते हैं ताकि किसी भी इकोनॉमिक फिनोमेना को जो है वो मतलब लगाने के लिए, ठीक है। और पॉलिसी का मतलब होता है जो गवर्नमेंट जो रहती है किसी भी देश की, वो इकोनॉमिक के हिसाब से अपनी पॉलिसी बनाती है, जैसे कि टैक्सेशन पॉलिसी, ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी। तो ये सारी जब पॉलिसीज़ बनती है तो वो, वो भी जो है इन फंक्शंस की मदद से ही बनती है। कैसे बनती है तो देखो हम अलग अलग वेरिएबल्स को देखते हैं देखते हैं कि जैसा मान लो हमारे देश में, जैसे मैंने आपको बताया था, मैं भी नहीं पता होगा, मैं आपको बता देता हूँ कि देखो अब जैसे मान लो इन्फ्लेशन है, ठीक है, अब इन्फ्लेशन मार्केट में आ जाता है, महंगाई आ जाती है, तो ऐसे टाइम पर इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, महंगाई को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, तो इसको कंट्रोल किया जा सकता है मनी सप्लाई से, ठीक है। मनी की सप्लाई जो है, अगर मान लो इन्फ्लेशन कब रहता है, जब मनी की वैल्यू कम हो जाती है, तो मनी की वैल्यू मतलब बेसिकली जब मनी की वैल्यू कम हो जाती है तब इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, ठीक है। नहीं भी नहीं समझ आता होगा, अभी के लिए इतना समझो कि मतलब देखो कोई भी एक इकोनॉमिक सिचुएशन आ रही है, जैसे अनएम्प्लॉयमेंट आ गया, तो उसको किस तरीके से ठीक किया जा सकता है। गवर्नमेंट अलग अलग पॉलिसी ला सकती है, जैसे मॉनेटरी पॉलिसी की गवर्नमेंट क्या करेगी, लोन देना चालू कर देगी लोगों को, ताकि लोग लोन लेंगे, लोन लेकर खुद का काम चालू कर देंगे, जिससे अनएम्प्लॉयमेंट जो रहेगा वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे गवर्नमेंट जो रहती है ये अलग अलग इकोनॉमिक जो रहती है सिचुएशंस उनको देखने के बाद ही पॉलिसीज़ बनाती है। तो being a part of economic models functions guide policy makers, ठीक है, वो फंक्शंस जो रहते हैं वो बताते हैं कि आपको किस तरीके से पॉलिसीज़ बनानी है अपनी। Is designed effective strategy, for example guiding the central bank in setting interest rate based on the inflation and growth, ठीक है, मतलब कि इन्फ्लेशन कितना है, ग्रोथ कितनी है, उस हिसाब से जो रहता है जो अपना आर बी आई जो रहता है वो इंटरेस्ट रेट जो रहता है वो डिसाइड करता है, ठीक है, ओके। तो ये अपने पॉलिसी फॉर्मुलेशन भी जो रहते हैं वो फंक्शंस की मदद से ही किए जाते हैं। तो ये अपने टोटल पांच इंपॉर्टेंस होते हैं, मे भी आपको समझ आ गया होगा। कोई भी डाउट रहेगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने जो भी डाउट्स रहेंगे वो पूछ सकते हो। सो, यहाँ पर अपना आज का लेक्चर फिनिश होता है। अब देखो वीडियो को लाइक कर देना ताकि मेरे को पता चले कि आपको वीडियो समझ आई है नहीं आई है। कोई भी डाउट रहेगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अपना फीडबैक देना मत भूलना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आप लोग आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो उसको भी देख सको, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ पक्का शेयर कर देना ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख सके। तो वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So thanks for watching my video, हमने नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।